दोस्तों आज हम एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बात करेंगे जहां से आप एक हज़ार रुपये से लेकर पूरे एक लाख रुपए तक की loan ले सकते हो और उसे आप जीरो परसेंट इंटरेस्ट पर पूरे दो महीने के लिए यूज़ कर सकते हो। हालांकि ई एम आई का भी ऑप्शन मिलेगा, लेकिन आप जीरो परसेंट इंटरेस्ट पर यूज़ करना चाहो तो आपको दो महीने के बाद आपकी जितनी भी loan अमाउंट का आप यूज़ करोगे उसका रीपेमेंट करना होगा। और दोस्तों एक कंपनी एक R B I registered N B F C approve company है तो उस पर आप हंड्रेड परसेंट भरोसा भी कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर loan लेने के लिए आपको सिर्फ बैंक स्टेटमेंट देना होगा। तो आज के वीडियो में दोस्तों हम सारा प्रोसेस बताएंगे कि यहाँ पर ये loan एप्लीकेशन कौन सी है, loan apply कैसे करना है और उस loan अमाउंट को हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कैसे करना है। और यहाँ पर आपको दो महीने के लिए जीरो परसेंट इंटरेस्ट पर loan मिलेगी, उसका कॉन्सेप्ट क्या है वो सारा बारीकी से क्लियर करेंगे। तो अगर आप भी किसी पर्सनल loan की तलाश में हो तो ये वीडियो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देख लो। सो नमस्कार दोस्तों, Jaggu Gyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों अगर आपको ये video pasand aaye तो एक like जरूर कर देना और अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को subscrib कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारी हर आने वाले इसी तरीके से न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों आज हम जिस एप्लीकेशन के बारे में बताने वाले हैं उस एप्लीकेशन का नाम है loan digit. ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर में आसानी से मिल जाएगी, वहां पर इसे आप डाउनलोड कर सकते हो। इस एप्लीकेशन की रेटिंग की बात करें तो 3.9 की रेटिंग है और एक लाख से भी ज़्यादा लोगों ने इस एप्लीकेशन को अभी तक डाउनलोड किया हुआ है। और अब यहाँ पर हम इसकी डिटेल देखें तो यहाँ पर दोस्तों सबसे ऊपर ही इन्होंने बताया है कि यहाँ पर आपको जो भी लिमिट मिलेगी उसे आप जीरो परसेंट इंटरेस्ट पर यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर आपको एक हज़ार रुपया से लेकर एक लाख रुपया तक की लिमिट मिलेगी जिसे आप जीरो परसेंट इंटरेस्ट पर साठ दिन के लिए यूज़ कर सकते हो। और अगर आप ई एम आई पर यूज़ करना चाहो तो उस पर इंटरेस्ट लगेगा, लेकिन आप यहाँ पर इसे ई एम आई में भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर दोस्तों पे लेटर इन ई एम आई में भी बताया है कि यहाँ पर आपको जो भी लिमिट मिलेगी आप जीरो परसेंट इंटरेस्ट पर साठ दिन के लिए यूज़ कर सकते हो। और इस लिमिट को आप स्कैन एंड पे करके भी यूज़ कर सकते हो और डायरेक्ट आप अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफर कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पर अगर आप इस लिमिट को जीरो परसेंट इंटरेस्ट पर यूज़ करोगे तो उसकी एक साइकिल होती है कि हर मंथ की पहली तारीख को यहाँ पर बिल जनरेट होगा और पाँच तारीख तक आपको उसका रिपेमेंट करना होगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पर जीरो परसेंट इंटरेस्ट पर इस लिमिट का यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर दोस्तों हर मंथ की पाँच तारीख को बिल जनरेट होगा और दो ई एम आई में आपको उसका पूरा रिपेमेंट कर देना होगा। दो महीने तक यूज़ करोगे तो उस पर कोई भी चार्ज नहीं लगाया जाएगा। Two point ninety nine rupees से लेके फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ तक प्रोसेसिंग फीस लगाई जाएगी। अट्ठारह परसेंट से लेके अट्ठाईस परसेंट तक इंटरेस्ट लगाया जाएगा, जो कि आपके प्रोफाइल रिस्क पर डिपेंड करता है। अब यहाँ पर दोस्तों एग्जाम्पल वगैरह दिया हुआ है, लेकिन एग्जाम्पल में जो बताया हुआ होता है वो एक्चुअल में नहीं होता। एक्चुअल में क्या-क्या चार्ज वगैरह लगेगा वो हम आगे वीडियो में पता करेंगे, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर हम इसके बेनिफिट की बात करें तो पहला बेनिफिट तो यही है कि आप इस लिमिट को जीरो परसेंट इंटरेस्ट पर यूज कर सकते हो पूरे साठ दिन के लिए। उसके अलावा यहाँ पर जीरो डाउन पेमेंट रहेगा और जीरो फोर क्लोजर चार्ज रहेगा, यानी कि आप एक साथ पूरी loan को चुकाना चाहते हो तो भी चुका सकते हो, उस पर भी कोई चार्ज नहीं लगाया जाएगा।
अब यहाँ पर हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो यहाँ पर बताया गया है कि आप एक सैलरीड इंडिविजुअल होने चाहिए, लेकिन यहाँ पर दोस्तों आपको दोनों कैटेगरी में loan मिलेगी, आप चाहे सैलरीड पर्सन हो या सेल्फ एम्प्लॉय। यहाँ पर कोई भी सैलरी स्लिप नहीं देना होगा, तो आपको एप्लीकेशन में सैलरी चूज करना है, लेकिन आप एक्चुअल में सैलरीड पर्सन नहीं हो तो भी आपको loan मिलेगी, सिर्फ आपको यहाँ पर अपना बैंक स्टेटमेंट अपलोड करना होगा।
उसके अलावा आपकी मिनिमम एज तेईस ईयर होनी चाहिए और आपकी मंथली इनकम अठारह हज़ार रुपया होनी चाहिए। और यहाँ पर डॉक्यूमेंटेशन की बात करें तो यहाँ पर पैन कार्ड, आधार कार्ड और यहाँ पर आपको सैलरी बैंक अकाउंट और बैंक स्टेटमेंट
अपलोड करना होगा। और नीचे यहाँ पर दोस्तों इसका एनबीएफसी पार्टनर भी बताया हुआ है, यहाँ पर इसके एनबीएफसी कंपनी का नाम भी बताया है जो है एमके कंसोलिडेशन लिमिटेड, ये इसकी एनबीएफसी है, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों नीचे यहाँ पर इसका कॉन्टैक्ट सपोर्ट कहाँ पर भी नहीं बताया हुआ है, तो आपको इसे एक बार बैक आ जाना है। और यहाँ पर दोस्तों इस पेज को थोड़ा नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ऐप सपोर्ट, उस पर यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको ईमेल सपोर्ट मिल जाएगा, जहाँ से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो चलो दोस्तों अब हम यहाँ पर इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं और यहाँ पर दोस्तों हम आपको लाइव प्रूफ बताते हैं कि यहाँ पर loan apply कैसे करना है। और यहाँ पर जो इन्होंने वाइब बनाई है कि 0% इंटरेस्ट पर पूरे साठ दिन के लिए आप इस लिमिट का यूज़ कर सकते हो, उसका पूरा कॉन्सेप्ट क्या है और उसको यूज़ कैसे करना है उसका प्रोसेस हम आपको लाइव प्रूफ दिखाते हैं ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ में आ सके, ठीक है। तो हम यहाँ पर इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो सबसे पहले कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर ऊपर बताया गया कि यहाँ पर आप एक हज़ार रुपये से लेकर एक लाख रुपये तक की loan ले सकते हो। अब दोस्तों अगर आपका इस एप्लीकेशन में अकाउंट बना हुआ है तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा login with register mobile number, उस पर आपको क्लिक करना है। अदरवाइज अगर आप नए यूजर हो तो आपको यहाँ पर गूगल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, तो आपको रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा आपके ईमेल आईडी वाले सेक्शन पर। इनमें से आपको एक ईमेल आईडी सिलेक्ट कर लेनी है जो ईमेल आईडी इस एप्लीकेशन के साथ लिंक करना चाहते हो। ईमेल आईडी सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हमसे मोबाइल नंबर पूछेगा, मोबाइल नंबर एंटर करके कंटिन्यू पर क्लिक करना है। तो हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो यहाँ पर ऑटो में ही फिल हो जाएगा और हमारे सामने अगला पेज ओपन हो जाएगा।
यहाँ पर दोस्तों आपका ऊपर नाम आ जाएगा। मैं यहाँ पर जिस भाई का loan apply कर रहा हूँ उसका नाम है ट्रिपल जे टेक। यहाँ पर भी बताया गया है कि आप यहाँ से एक हज़ार रुपये से लेके एक लाख रुपए की loan ले सकते हो। हंड्रेड परसेंट ऑनलाइन प्रोसेस रहेगा, इंस्टेंट अप्रूवल मिल जाता है और इजी रिपेमेंट ऑप्शन मिल जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों एक ऑप्शन मिलेगा गेट इंस्टेंट अप्रूवल, सिंपल उस पर हमें क्लिक करना है।
जैसे हम उस पर क्लिक करेंगे तो हमसे यहाँ पर कुछ परमिशन पूछी जाएगी, तो यहाँ पर ग्रांट परमिशन पर क्लिक करके सारी परमिशन को अलाउ कर देंगे। उसके बाद अगले पेज में हमसे यहाँ पर पैन कार्ड नंबर पूछा जाएगा, तो पैन कार्ड नंबर यहाँ पर हमें एंटर करना है और यहाँ पर वेरीफाई पर क्लिक करना है, तो हमारे सामने अगला पेज ओपन हो जाएगा।
अब यहाँ पर दोस्तों ऊपर हमें टोटल पाँच स्टेप बताए हुए हैं, ये पाँचों स्टेप हमें यहाँ पर कंप्लीट करने हैं, जिसमें आप देखोगे तो पहले हमें पैन कार्ड वेरीफाई करना है, जिसमें हमने पैन कार्ड नंबर तो ऑलरेडी दे दिया है, पैन कार्ड के आधार पर हमें कुछ और डिटेल भी देनी होगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हमें इनकम डिटेल देनी है, एड्रेस देना है, ऑक्यूपेशन सेलेक्ट करना है और फाइनली हमें अप्रूवल मिल जाएगा। अप्रूवल मिलने के बाद हम इस loan को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर दोस्तों हमें पैन कार्ड की डिटेल में
यहाँ पर हमारा पैन कार्ड नंबर तो ऑलरेडी आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हमें फर्स्ट नेम और मिडिल नेम या लास्ट नेम एंटर करना है, डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है, पिन कोड नंबर और सिटी यहाँ पर एंटर करनी है और यहाँ पर स्टेट एंटर करना है और उसके बाद सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है।
जैसे नेक्स्ट करेंगे तो हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा, जिसमें हमें यहाँ पर दोस्तों एम्प्लॉयमेंट की डिटेल देनी है। तो एम्प्लॉयमेंट डिटेल में सबसे पहले यहाँ पर हमारा एम्प्लॉयमेंट टाइप सेलेक्ट करना है कि हम सैलरीड है या सेल्फ एम्प्लॉय। तो यहाँ पर दोस्तों मैं बताना चाहूँगा कि अगर आप एक सेल्फ एम्प्लॉय कैटेगरी में भी आते हो तो भी यहाँ पर आपको सैलरीड पर्सन ही चूज करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको अपना सैलरीड पर्सन चूज कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपका सैलरी मोड सिलेक्ट करना है कि आपकी सैलरी बैंक में आती है, चेक से द्वारा आती है या कैश में आती है। तो यहाँ पर हमेशा बैंक ट्रांसफर ही चूज करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी मंथली सैलरी एंटर करनी है। तो मंथली सैलरी में दोस्तों आपको अठारह हज़ार से ऊपर की अमाउंट एंटर करनी है। या तो आप अठारह हज़ार एंटर कर सकते हो या उसे ऊपर की अमाउंट एंटर कर सकते हो। तो हम यहाँ पर अठारह हज़ार सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद करंट ईएमआई, अगर आपकी दूसरी जगह पर कहीं पर ईएमआई चालू है तो यहाँ पर एंटर करना है, अदरवाइज यहाँ पर आपको जीरो जीरो पर क्लिक कर देना है। और लास्ट में यहाँ पर आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है कि आप मेल हो या फीमेल हो। उसके बाद सिंपली नेक्स्ट करना है। अब नेक्स्ट दोस्तों हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा, जिसमें हमसे यहाँ पर एड्रेस पूछा जाएगा। अब एड्रेस में पहले यहाँ पर हमारा मैरिटल स्टेटस पूछेगा कि हम मैरिड है या अनमेरिड है। उसके बाद रेसिडेंट स्टेटस पूछेगा कि हम पेरेंट्स के साथ रहते हैं, रेंट में रहते हैं या हमारा खुद का घर है। उसके बाद यहाँ पर पूछेगा कि क्या आपके आधार कार्ड में जो एड्रेस है वही आपका करंट एड्रेस है, अगर है तो यस करना है, अदरवाइज नो करके यहाँ पर आपको अपना करंट एड्रेस अलग से एंटर करना होगा। तो हमारा वही है तो हम यहाँ पर यस करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमारा ऑक्यूपेशन साइंस पूछेगा कि आप कितने सालों से इस जगह पर रहते हो, उसके बाद कितने सालों से इस सिटी में रहते हो वो यहाँ पर एंटर करना होगा, और आपके आधार कार्ड में जो एड्रेस है वो पूरा यहाँ पर आपको एंटर करना होगा। उसके बाद सिंपली नेक्स्ट करना है। तो नेक्स्ट हमारे सामने दोस्तों यहाँ पर कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर हमारा पहले हमें कंपनी का नाम एंटर करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आप रैंडमली कोई भी आपके आजू बाजू में जो कंपनी हो वो यहाँ पर आपको एंटर कर देनी है। उसके बाद कंपनी का पूरा एड्रेस यहाँ पर दे देना है, पिन कोड नंबर, सिटी यहाँ पर दे देना है, कितने सालों से आप जॉब करते हो वो यहाँ पर देना है, और कितने सालों का आपका एक्सपीरियंस है वो यहाँ पर आपको एंटर करना है और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब जैसे दोस्तों यहाँ पर आप नेक्स्ट करोगे तो आपके सामने अगला पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें आपकी सारी डिटेल आ जाएगी। आपने पीछे जो भी डिटेल फिल की है वो सारी डिटेल यहाँ पर आपके सामने आ जाएगी। वो आपको एक बार अच्छे से देख लेना है और उसमें अगर कुछ गलत है और आप उसे चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पर चेंज का ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक करके उसे चेंज कर सकते हो। अदरवाइज यहाँ पर एक टर्म्स एंड कंडीशन वाला बॉक्स पर टिक करके गेट इंस्टेंट अप्रूवल पर क्लिक कर देना है। जैसे गेट इंस्टेंट अप्रूवल पर क्लिक करोगे तो अब क्या होगा कि आपका सिबिल स्कोर वगैरह चेक होगा। अब यहाँ पर दोस्तों हमारा सिबिल स्कोर वगैरह चेक हो रहा है। अब यहाँ पर थोड़ी देर में बता दिया जाएगा कि हम कितनी लिमिट के लिए यहाँ पर एलिजिबल है। तो यहाँ पर दोस्तों आप लाइव प्रूफ देख सकते हो, यहाँ पर हम पूरे बाईस हजार पाँच सौ रुपया की लिमिट के लिए एलिजिबल है। अब आगे हमें क्या क्या स्टेप कंप्लीट करना होगा वो यहाँ पर बताया है, जिसमें बताया गया है कि आपको अपना बैंक स्टेटमेंट सबमिट करना होगा, पैन कार्ड नंबर हमारा ऑलरेडी सबमिट हो चुका है, सेल्फी एक यहाँ पर देनी होगी और आधार ई के वाई सी करना होगा। सिर्फ ये चार स्टेप कंप्लीट करने होंगे और हमारे ये loan अमाउंट हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगी। तो हमने यहाँ पर दोस्तों ये सारे स्टेप कंप्लीट कर लिए हैं। उसके बाद सिंपल हमें यहाँ पर फाइनल सबमिट पर क्लिक करना है। तो हमने यहाँ पर फाइनल सबमिट पर क्लिक कर दिया है। तो आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो, अब यहाँ पर फिर से हमारी एलिजिबिलिटी चेक होगी और हमें फाइनल अप्रूवल मिलेगा कि हम कितनी लिमिट के लिए एलिजिबल है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो हम यहाँ पर बीस हजार रुपए के लिमिट के लिए एलिजिबल है। अब दोस्तों इस loan को लेने के लिए हमें क्या क्या स्टेप कंप्लीट करने होंगे, तो यहाँ पर बताया गया है कि आपको बैंक अकाउंट डिटेल देनी होगी, उसके बाद ई साइन एग्रीमेंट करना होगा और नाच कंप्लीट करना होगा।
जैसे कि हर मंथ की ईएमआई ऑटोमेटिक से हमारे अकाउंट से कट जाए और उसके बाद यहाँ पर हमारे loan अमाउंट हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर होगी। तो अब यहाँ पर दोस्तों इस loan को बैंक अकाउंट में लेने के लिए उस पर यहाँ पर हम क्लिक करते हैं तो हमारे सामने loan अमाउंट और टेन्योर चूज करने का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें हमें बताना है कि हम कितनी loan कितने ईएमआई के लिए लेना चाहते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो हम यहाँ पर एक हज़ार रुपये से लेकर पूरे बीस हज़ार रुपये के loan में से जितनी चाहे उतनी अमाउंट यहाँ पर हमारे बैंक अकाउंट में ले सकते हैं। तो हम यहाँ पर दोस्तों पंद्रह हज़ार रुपये सेलेक्ट करते हैं तो नीचे यहाँ पर हमारा ईएमआई सारा कुछ आ जाएगा। अब यहाँ पर ही दोस्तों आपको समझना है, जिसमें दोस्तों यहाँ पर आप देखोगे तो बताया गया है कि यहाँ पर आप तीन महीने से लेकर बारह महीने का ईएमआई चूज कर सकते हो, लेकिन इसमें से जो ऊपर का दो ईएमआई है, तीन महीने वाला और छह महीने वाला, उस पर ही जीरो परसेंट इंटरेस्ट का ऑप्शन अवेलेबल है। यहाँ पर आप साइड में देख सकते हो, यानी कि ये दोनों ईएमआई वाला आप टेन्योर सिलेक्ट करोगे तो उस पर ही आपको जीरो परसेंट इंटरेस्ट का ऑप्शन मिलेगा, अदरवाइज आपको नहीं मिलेगा। ठीक है, तो ये बात का आपको ख्याल रखना है, जो भी ईएमआई के लिए जीरो परसेंट इंटरेस्ट अवेलेबल होगा वो यहाँ पर साइड में आपको बता दिया जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर हम इस loan का कैलकुलेट करें और यहाँ पर हम पंद्रह हज़ार रुपये के loan अगर बारह महीने के लिए लेते हैं तो उस पर क्या क्या चार्ज वगैरह लगेगा वो यहाँ पर आप देख सकते हो। यहाँ पर हमारी पंद्रह हज़ार रुपये की loan है, उस पर पाँच सौ अस्सी रुपया प्रोसेसिंग फीस लगेगी, चार सौ नौ रुपया प्लेटफॉर्म फीस लगेगी, जो कि ये पंद्रह हज़ार रुपये की loan पर ऐड हो जाएगा, तो टोटल loan अमाउंट हो जाएगी सोलह हज़ार अड़सठ रुपया। उसके अलावा यहाँ पर इंटरेस्ट की बात करें तो तीन परसेंट पर मंथ के हिसाब से इंटरेस्ट लगाया जाएगा। बारह महीने का हमने टेन्योर रखा है, सोलह सौ सोलह रुपया हमें हर मंथ ई एम आई पे करना होगा, दो सौ सत्तर रुपया मंथली इंटरेस्ट लगेगा। और यहाँ पर दोस्तों हमारी फर्स्ट ई एम आई और लास्ट ई एम आई भी देख सकते हो। इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर आपको अपनी loan अमाउंट का साइज वगैरह देख लेना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको जो भी loan मिलेगी उसे आप क्यूआर कोड स्कैन करके भी यूज़ कर सकते हो, यानी कि किसी भी मर्चेंट के वहाँ पर क्यूआर कोड स्कैन करके भी इस लिमिट का यूज़ कर सकते हो और डायरेक्ट आप अपने बैंक अकाउंट में भी ले सकते हो। तो हम एक काम करते हैं, पूरा बीस हज़ार रुपया ही हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करने का प्रोसेस आपको दिखाते हैं। तो हमने यहाँ पर बीस हज़ार रुपया सिलेक्ट कर लिया है, तो यहाँ पर हमारे सामने टेन्योर भी आ चुका है। अब यहाँ पर दोस्तों ये बीस हज़ार रुपये के loan पर आप देखोगे तो इसमें किसी भी ईएमआई में जीरो परसेंट इंटरेस्ट वाला ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, तो हम बीस हज़ार रुपये के loan जीरो परसेंट इंटरेस्ट पर नहीं ले सकते। ठीक है, जिस ईएमआई में ऑप्शन अवेलेबल होगा वही इंटरेस्ट पर हम ले loan ले सकते हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पर दोस्तों हमें नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट करेंगे तो हमसे यहाँ पर बैंक की डिटेल पूछी जाएगी, जिसमें यहाँ पर हमारे बैंक की डिटेल दे देनी है जिस बैंक अकाउंट में हम इस loan अमाउंट को लेना चाहते हैं। बैंक डिटेल में यहाँ पर हमारा bank account holder name enter करना है, बैंक नाम यहाँ पर एंटर करना है, अकाउंट नंबर यहाँ पर एंटर करना है, आईएफएससी कोड यहाँ पर एंटर करना है और फंड ट्रांसफर पर क्लिक करना है। जैसे फंड ट्रांसफर पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने ई साइन एग्रीमेंट आएगा, तो उसे हमें एक बार कंफर्म कर लेना होगा और उसके बाद नाच कंप्लीट करना होगा, जैसे कि हर मंथ की ईएमआई ऑटोमेटिक से हमारे बैंक अकाउंट से कट जाएगी। तो नाच कंप्लीट कर लोगे तो ये loan अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगी। ठीक है, तो इस तरीके से दोस्तों आप loandigit में loan ले सकते हो। यहाँ पर दोस्तों आप समझ ही गए होंगे कि किस तरीके से यहाँ पर आपको जीरो परसेंट इंटरेस्ट पर loan मिलती है। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये video pasand आई होगी। अगर video pasand आई हो तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और ऐसे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।